फूल गोवी भुजिया आज की रेसिपी का नाम है जो की बहुत ही यम्मी एंटेस्टी होने वाली है इसको आप ब्रेफास्ट लंच डिनर कभी भी खा सकते हैं और इसको बनाना बहुत आजाल है तो चलिए सुरू करते हैं फूल गोवी भुजिया बनाना फूल गोवी डाला है जब आपका तेल गरम हो जाता है उसमें डालेंगे जीरा जैसे ही आपका जीरा थोड़ा सा चट चट बोलता है उसके बाद हम इसमें डालेंगे लासुन चौप के होगा लासुन डालने के बाद में आपको डालना है आधरक चौप के होगा उसके बाद डालेंगे प्याच चॉप किया हुगा, और प्याच के बाद आम मैं डालूँगा हरी मिर्च चॉप कि आपको, इन सब को थोड़ा साथ सौटे करना है आपको, हल्का साथ सौटे हो जाने के बाद में, आब मैं डालूँगा नमक, थोड़ी सी हल्दी पौडर थोड़ी सी धनिया पौडर और हाप टी स्पून लाल मिर्च पौडर इन सब को डालने के बाद में मैं इसको अच्छे क्से मिक्स कर देता हूँ और उसके बाद हम डालेंगे चौप के हुआ टमाटर इसको भी अच्छे क्से मिक्स कर देना है और इसको थोड़ी दिर पकने देते हैं जब तक मैं फूल गवी को कद्दुकस कर लेता हूँ यहां मैंने फूल गवी को कद्दुकस कर लिया है अब मैं इसमें एड़ कर दूँगा और इसको अच्छे से mix करने के बाद में इसको मैं पांच मिनट के लिए ढग देता हूँ जैसे क्या होगा हमारी फूलबे भी जल्दी से पक जाएगी दो देखें मैं इसको पांच मिनट के लिए ढग दिया था और यह हमारी फूलबे भी बजीया पक चूकी है और अब मैं इसमें डालूँगा थोड़ा सा गरम मसाला आप चाहें तो थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं तो थोड़ा सा गरम मसाला डालनेक बाद में अब मैं इसमें डालूँगा हारा दनिया चौप के होगा और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगा और mix करने के बाद में अब मैं इसको एक बरतर में निकाल लेता हूँ यह हमारी full को भी बुजिया बनके त्यार हो चुकी है इसको मैं एक बरतर में निकाल लेता हूँ बहुत यह आसान था इसको बनाना So friends, आप full को भी बुजिया के enjoy लेजिए और मैं चलता हूँ नेश्ट वीडियो की ओर यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को like, share, subscribe करते रहिए और बेल आगें घंटी जोर दो आईए जिससे आपको नएने वीडियो की notification मिलती रहे Thank you for watching, enjoy, full को भी बुजिया